नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार आपका पुनः स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। इस समय एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। एक चीज देखिएगा, यहाँ पे जो है आपकी हथेली का जो आकार बन रहा है ये ज़्यादातर आयताकार है और हल्का चौकोर है। इसका मतलब है कि जहाँ आपका एनालिटिकल स्वभाव रहेगा, जिज्ञासु प्रवृत्ति रहेगी, वहीं जो शारीरिक मेहनत है उसमें भी अगर काम मिल गया तो चूकेंगे नहीं। जहाँ तक करियर का मामला है, अगर वो देखा जाए तो बड़ी सफलता आपको ऐसी चीज़ों में मिल रही है जिसमें बोलने से ज़्यादा काम चलता हो या मस्तिष्क का ज़्यादा काम चलता हो और उसके साथ-साथ शारीरिक मेहनत की भी हल्की-फुल्की ज़रूरत पड़ती हो। ऐसे करियर आपके लिए ज़्यादा सुटेबल रहेगा, तरक्की देने वाला रहेगा और कहीं ना कहीं कामयाबी दिलाने वाला रहेगा। दूसरी बात यहाँ पे अगर हम देखें, ये आपके मस्तिष्क की रेखा है और ये आपकी जीवन की रेखा है। इन दोनों के बीच में गैप दिखाई दे रहा है। तो स्वतंत्र विचारधारा के मालिक रहेंगे, किसी के कंट्रोल में, किसी के आधिपत्य में काम नहीं कर पाएँगे। दूसरी बात देखेंगे, अपनी मन मर्जी ज़्यादा चलाएँगे आप, अपनी मन मर्जी के मालिक रहेंगे, स्वयं के निर्णयों पे चलना आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा, किसी की बहुत ज़्यादा नहीं सुनेंगे। तीसरी बात देखेंगे तो यहाँ पे थोड़ा जिद्दी स्वभाव वाला व्यक्तित्व दिखाई दे रहा है, चाहे अच्छे करने की हो चाहे बुरा करने की हो, एक बार जिद पकड़ ली तो वो काम करके छोड़ेंगे। ये बहुत अच्छी चीज़ भी है अगर सही ढंग से लिया जाए तो। मैनेजमेंट की क्षमता जबरदस्त है। जहाँ पुरानी अच्छी चीज़ों को लेके आगे बढ़ेंगे, वहीं नई टेक्नोलॉजी और नई आइडियाज, नई सोच के साथ बहुत आगे बढ़ेंगे, उनके साथ कदम से कदम मिला के चलेंगे। रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाना बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, छोटी उम्र से ही इस चीज़ को आप भली भांति समझते हैं और ये क्वालिटी आपके जीवन में बड़ी तरक्की देगी, जिससे आपका आने वाला समय में मन प्रसन्न रहेगा और खुशनुमा माहौल बना रहेगा। ये बहुत अच्छी चीज़ है। लेकिन यहाँ पर जो है मंगल का ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है।
इसके प्रभाव पड़ने के कारण ओवर कॉन्फिडेंस आपके लिए बहुत ज़्यादा घातक सिद्ध होगा और आपके अंदर ओवर कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा है और इसके कारण बिना ज़्यादा सोचे समझे आप त्वरित निर्णय लेते हैं और वो निर्णय कई बार गलत साबित होंगे और बड़ा नुकसान आपका करेंगे। तो इसलिए क्योंकि मंगल बहुत हावी है आप पे, जो आपकी कॉन्फिडेंस लेवल है उसकी पावर एक बेसिक पावर से बहुत ज़्यादा है आपके अंदर। आपके अंदर जो अग्नि तत्व है वो थोड़ा ज़्यादा मात्रा में है, उसकी पावर बहुत ज़्यादा है, तो इसको कंट्रोल में रखें। अगर ये कंट्रोल में रहेगा तो चीज़ें बेहतरीन रहेंगी। तो कभी भी एक काम करें। दो दूसरी चीज़ अगर हम यहाँ पे देखेंगे, आपकी करियर और धन की रेखा चंद्रमा से निकल तो रही है, बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन हृदय रेखा में एकाएक समा समाहित हो रही है, आगे ये पूरी रूप से नहीं पहुंच पा रही है। तो भावनाओं के वशीभूत होकर आप अपने जीवन काल में गलत निर्णय ले सकते हैं और उस गलत निर्णय के कारण स्वयं की डेवलपमेंट, स्वयं की प्रोग्रेस को बाधित कर सकते हैं, अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार सकते हैं और फिर उस डेवलपमेंट को पाना, उस प्रोग्रेस को पाना आपके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो सकता है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। दूसरी बात, यहाँ पे क्योंकि ये चंद्रमा से निकल रहा है तो दो चीज़ों को बता रहा है और यहाँ पे इस रेखा पे मिल रहा है जिसको हम हृदय की रेखा कहते हैं, ठीक है ना। तो दो चीज़ें बता रहा है। सबसे पहले ये बता रहा है कि जो आपके पंच तत्व हैं, पंच महाभूत जिनसे शरीर बना है, फाइव एलिमेंट, जो आपके शरीर के अष्ट चक्र हैं, पंच कोश हैं, पांच ज्ञान इंद्रियां, पांच कर्म इंद्रियां हैं और नौ द्वार है, अंत में ब्रह्मरंध्र। उसके अनुसार अगर देखा जाए तो, और आपका जो प्रारब्ध है उसके अनुसार भी अगर देखा जाए तो आपके जो इष्ट देव हैं, जो आपके आराध्य हैं, वो देवादिदेव भगवान शिव है और आपकी जो अधिष्ठात्री देवी है वो माँ पार्वती है। किसी भी रूप की पूजा कर सकते हैं, दुर्गा की पूजा कर सकते हैं, काली की पूजा कर सकते हैं, माँ ललिता राजराजेश्वरी की पूजा कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड है। लेकिन जितनी ज़्यादा समर्पण रहेगा जीवन में, उतनी दिव्यता और उतनी भव्यता की आपको प्राप्ति होगी। अब कितना होगा ये इसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आपका जो है समर्पण किस प्रकार का है।
अब दूसरा, भले ही आपको वर्तमान में मैंने जो है भगवान जो जिसको हम बजरंग बली कहते हैं, उन महाराज की पूजा करने को कहा है, आप उन्हीं की पूजा करें। उसके पीछे बहुत बड़ा रहस्य है, उसको मैं बता भी चुका हूँ आपको पर्सनली, तो आप वही पूजा कर करते रहे जो मैंने, लेकिन समर्पण इनके अंदर भी रखें। दूसरी बात देखिएगा, ये स्पष्ट बता रहा है कि देखिएगा आपके जीवन में भाग्योदय की स्थिति शादी के बाद है, ठीक है ना। और आपका जो बृहस्पति, जो मंगल का हिसाब है, जो आपकी विवाह रेखा, इसके अनुसार अगर देखें तो यहाँ पे से 26 से लेके 28वें वर्ष के बीच आपके शादी के योग बन रहे हैं। अगर इस महायोग में आपने शादी कर ली तो भाग्योदय हो जाएगा। और फिर क्या है कि जो धन और करियर की आपकी स्थिति है वो पूरी तरह से स्टेबल हो जाएगी, उसमें अस्थायित्व तो आ जाएगा। और जीवन में भाग्योदय का मतलब है कि धन, स्वास्थ्य और ऐश्वर्य का भोग करना। दूसरी बात देखिएगा, यहाँ पे इन सब रेखाओं से मिलकर एम की आकृति बन रही है। फिर एक चीज और लेता हूं मैं, अगर 26 से 28 के बीच में आपने अगर शादी नहीं की, कोई परिस्थिति हो गई या आपका मन नहीं किया, तो फिर आपकी शादी की उम्र यहाँ पे फिर दूसरे योग बन रहे हैं 30 से 35 के बीच। इस बीच आपको शादी करनी ही करनी है। अगर वास्तव में जीवन में स्थायित्व चाहते हैं, जीवन को परिपूर्ण अवस्था में रखना चाहते हैं, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। दूसरी बात है, आप शादी अगर प्रेम विवाह भी करना चाहें तो इसमें माँ बाप की मर्जी होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप वास्तव में जो है जिस तरह से आपका बृहस्पति है, ये बड़ा शानदार है, अभी नहीं आने वाले समय में शानदार स्थिति में आ रहा है। और देखिएगा जिस रूप में आ रहा है, ऐसा बृहस्पति विद्या है, संतान है, पत्नी है, भाग्य है और धर्म है, इतनी सारी चीज़ों को कंट्रोल करता है। लेकिन जिस रूप में ये आगे उभर रहा है, एक कमी लाता है, आपको ये बहुत अधिक अनुशासन प्रिय बना लेगा, तो सामने वाले आपको अभिमानी समझने लग जाएंगे, इससे आपको बचना होगा। और ये इस रूप में आ रहा है कि ऐसा बृहस्पति कुंडली में केंद्रवृत्ति या लग्न का माना जाता है, ठीक है ना। और हथेली के सवा लाख दोषों को ये दूर करता है।
हमारे पौराणिक जो ग्रंथ हैं उनमें महर्षि पाराशर कहते हैं किम कुर्वन्ति ग्रहे सर्वा यस्य केंद्रे बृहस्पति, ठीक है ना। और ऐसा बृहस्पति जातक में मजबूत शारीरिक गठन देता है, लेकिन मीठा खाने की प्रवृत्ति को बढ़ाता है। ऐसे लोगों के पास बहुत सारे मौके आने लगते हैं तो कंफ्यूजन भी ये क्रिएट करता है। तो इन चीजों का भी आपको ध्यान रखना है। अब यहां पे देखिएगा, 30 से 35 शादी की दूसरा योग बन रहा है, इसमें करना ही करना है। ठीक, शादी के बाद भाग्योदय बहुत अच्छा है, लक्ष्मी योग बन रहा है। दूसरा ये बता रहा है कि जीवन काल के ठीक पचपनवें, सॉरी, ठीक जो है पैंतीसवें वर्ष से लेके और पचपनवें वर्ष के बीच में धन के बहुत बड़ा योग बन रहा है, इतना लंबा योग बन रहा है धन का। ऐसा योग बन रहा है कि जो आपको जीवन में एक रिच मैन कहते हैं ना, एक बिलियंस वो कहते हैं ना, बहुत रिच मैन, करोड़पतियों की सूची में अपना स्थान ऐसे लोग बनाते हैं, जबरदस्त। तो वो योग आपका 35 से लेके पचपनवे के बीच में बन रहा है। अगर शादी 26 से 28 के बीच हो जाती है तो ये योग शादी के तुरंत बाद बन रहा है। ठीक, अब इसमें किन चीजों से बचना चाहिए मैं पहले बता चुका हूं, ठीक है ना, तो दोबारा बताने की जरूरत नहीं है। अब एक चीज और देखिएगा, योग तो बहुत अच्छा बन रहा है, लेकिन आपकी जो उंगलियां हैं इनके तीसरा पर्व देखिए, छब में छिद्र है। आपके पास अगर पैसा पानी की तरह भी आ जाए न, तो जैसे पानी की धारा रुकती नहीं है ना, वैसे आपके पास कभी भी पैसा नहीं रुक पाएगा। इस बात का ध्यान रखना। आपकी हथेली में काम तो चल जाएगा आपका, खूब चलेगा, ठीक है ना, परेशानी नहीं होगी। किसी चीज को आपने अगर खरीदना हो, आपके पास पैसा नहीं, वो तुरंत आ जाएगा, आप खरीद लेंगे, कमी नहीं रहेगी। लेकिन हथेली में पैसा जैसे पानी की तरह आता है वैसे ही बह भी जाएगा, आपकी हथेली में पैसा नहीं रुकेगा। तो क्या करना है, आप अपनी धन संपत्ति को, जो आपका जिनको गुरु मानते हैं, चाहे आपका पिता हो, चाहे आपकी माता हो या आपकी धर्मपत्नी हो, जिनके हाथ में बरकत हो, पैसा रुकता हो, उनके हाथ में अपनी कमाई दे, जरूरत के अनुसार लेते जाएं, ठीक है ना। और ये पूरी जीवन आपको इसका हिसाब रखना है, क्योंकि ये नेचुरल है। बाकी मैं कुछ चीज़ें दूंगा जिससे ये खर्चीला स्वभाव में आपका कमी आ जाए, क्योंकि आप बैलेंस रखना नामुमकिन है। और दूसरा, एक चीज से अभी बचे, क्योंकि ये रेखा कामों को क्या करती है, विलंब करती है। छोटा से छोटा काम जो एक घंटे में हो सकता है वो दो चार दिन ले लेता है।
ठीक है ना, कामों में विलंब देता है। और दूसरा क्या करता है, भावनाओं के वशीभूत होकर आप गलत निर्णय ले सकते हैं भावनाओं में, क्योंकि आपके अंदर क्या है, जिसको कहते हैं ना इमोशनली थोड़ा व्यक्ति दयावान है, करुणा वाला है और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अच्छी तरह से निभाना जानता है, तो ऐसे में कहीं ना कहीं आप अपना नुकसान स्वयं भी कर सकते हैं। ऐसी स्थितियों को ये जन्म दे रहा है, लेकिन हथेली शानदार है। ठीक, अब एक चीज देखिएगा आप, ये आपका जो है अंगूठा है और यहाँ पे देखो हड्डी सबकी रहती है, लेकिन थोड़ा सा ज्यादा। इसका मतलब क्या है कि आपको जीवन में चाहे कार्य के मामले में हो चाहे अन्य मामले में हो, थोड़ा ये संघर्ष रखेगा, ठीक है ना। और आपने अगर जल्दबाजी में, भावनाओं में आकर या उतावलापन में बड़ा निर्णय ले लिया तो धन हानि होगी ही होगी। आपको व्यापार बड़ा सोच समझ कर करना है। अगर उसमें जल्दबाजी कर ली, भावनाओं में आके बड़ा निर्णय ले लिया, उतावलापन दिखा दिया, तो व्यापार में जबरदस्त हानि होगी। और ये चलेगा आपका जो है फोर्टी ईयर तक, और इसका ज़्यादा प्रभाव रहेगा थर्टी फोर ईयर तक, ठीक है ना। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगर व्यवसाय करते भी हैं तो पार्टनरशिप में तो कभी भी मत कीजिएगा। जीवन में पार्टनरशिप में व्यापार नहीं है। खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आ रहा है, और खासकर जीवन में धन कमाने की बड़ी स्थिति एक तो शादी के बाद आ रही है, फिर पैंतीसवें वर्ष से आ रही है, फिर बयालीसवें वर्ष से चीज़ें बहुत बेहतरीन हो रही है, और पैंतालीसवें वर्ष में फिर पूर्ण भाग्योदय यहाँ पे है, ठीक है ना। ये रेखा स्पष्ट बता रही है थर्टी फाइव ईयर से कि प्रत्येक दिन आपके पास पैसा आएगा। कितना पैसा आएगा? आपके मस्तिष्क शक्ति और आपकी योग्यता के अनुसार। अगर आपके पास मन चाहा वाहन का सुख नहीं है तो पहले तो 35 से और 40 के बीच में यहाँ पे मन चाहा वाहन का सुख स्पष्ट रूप से प्राप्त हो जाएगा। अगर शादी जल्दी हो गई तो जल्दी होगा। अगर अपने व्यापार को स्टेबल नहीं कर पाए हैं, अस्थायित्व रूप में नहीं दे पाए हैं, तो व्यापार में अस्थायित्व आ जाएगा। अपने कमाए हुए पैसों से अपने घर का सुख नहीं प्राप्त किया है तो एक शानदार लग्जरी सुख प्राप्त होगा अपने कमाए हुए पैसों। ये तीन सुख आपको मिलेगा ही मिलेगा इस रेखा के कारण। और साथ में देखो ये चंद्रमा है, तो ऐसे लोग फेमस होते हैं, इनको जनता का प्यार मिलता है, लोगों का सपोर्ट बहुत अच्छा मिलता है, और ये लोग बहुत ज़्यादा क्रिएटिव होते हैं। ऐसे लोगों को सम्मान बहुत ज़्यादा मिलता है। इनके पास ऐसी विद्या रहती है कि जिससे सबका वास्ता पड़ता है, तो ऐसी चीज़ें दिखाई दे रही है। दूसरा, छप्पनवें वर्ष के बाद भी बहुत अच्छा समय आपका रहने वाला है, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी आपको पीठ के दर्द का सामना करना पड़ेगा। कमर की प्रॉब्लम है, साटिका जिसको कहते हैं, उसका सामना करना पड़ेगा। और कहीं ना कहीं जो जिसको हम घुटने का दर्द कहते हैं, इसका सामना करना पड़ेगा। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए आप क्या करेंगे? इन सब चीज़ों से बचने के लिए आपको योगा दे रहा हूँ, एक प्रकार का प्राणायाम है, उसको जरूर करें तो इन चीज़ों से आप कहीं ना कहीं बच जाएंगे। ये स्थितियां दिख रही हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो धार्मिक भावनाएं बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहेगी, दयावान व्यक्तित्व रहेगा और इसका प्रभाव जीवन में अच्छा रहेगा। ये उंगली आपकी सीधी खड़ी है और एक सही अनुपात में ये खड़ी है। इसका मतलब है जीवन में मानसिक क्षमता बहुत अच्छी रहेगी। इसका झुकाव बता रहा है अध्यात्म की ताकत भी जबरदस्त रहेगी और इसके कारण स्वाभिमानी रहेंगे, बुद्धिमानी रहेंगे, विवेक बहुत अच्छा रहेगा, दूसरों की मदद करने में भी सबसे आगे रहेंगे और ये चीज़ आपको दूसरों से बिल्कुल अलग बनाएगी और ये चीज़ आपको प्रसिद्धि दिलाएगी। इन सब के कारण भाग्य आपका बहुत अच्छा साथ देगा, ये भी स्थितियां दिखाई दे रही हैं। ये उंगली पूरी तरह से झुक रही है इसकी तरफ। यश पाने की चाह रहेगी, नेम फेम पाने की चाह रहेगी और अपने कार्यों में विस्तार हो जाए उसकी चाह रहेगी, फैलाव हो जाए उसकी चाह बनी रहेगी। ये उंगली देखें सूर्य की तो बृहस्पति की उंगली से बड़ी है, मिडिल फिंगर से शनि की उंगली से छोटी है। चीज़ों में रिस्क लेने की ताकत बहुत अच्छी है, चीज़ों में जोखिम उठाने की ताकत बहुत अच्छी है और उस रिस्क लेने में, उस जोखिम उठाने में कहीं कोई नुकसान भी हो जाए तो गिर कर पुनः उठने की ताकत भी है, जिसको हिम्मती स्वभाव कहते हैं। और देखें जो व्यक्ति रिस्क लेना जानता है, जोखिम उठाना जानता है, वही व्यक्ति अपने जीवन में सफल भी होता है, सफल होना भी जानता है। यहाँ पे थोड़ा गैप है। जब जब आपकी कुंडली में शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे या बकरी अवस्था में होंगे, तब तब इसका प्रभाव आपके जीवन पर गहरा और लंबा पड़ेगा। अब कितना पड़ेगा ये आ, आपके कर्माज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपके कर्माज किस प्रकार के हैं, क्या प्रभाव पड़ेगा। सभी उंगलियों का झुकाव आप देख रहे हैं आपकी मिडिल फिंगर की तरफ है। तो ऐसे में आप कई बार दुखी सा हो जाएंगे, कई बार सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी देखने को मिलेगी। बस इतना ही आपके जीवन पर इसका प्रभाव पड़ेगा। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है आपकी रिंग फिंगर की तरफ।
धन कमाने की ललक जबरदस्त है, लेकिन ये इसके पहले पूर्व तक यहाँ पे नहीं पहुँच रही है। तो धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी सी जो है कमी दिखाई दे रही है। इस कमी को दूर करने के लिए आपको यहाँ तक अपना नाखून बढ़ाना है। ये कमियाँ ऑटोमेटिक रूप से आपकी कम हो जाएंगी और इसका लाभ आपको जीवन में होगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी रहेगी। भाव किस्म का व्यक्तित्व आपका, दया किस्म का व्यक्तित्व हमेशा बना रहेगा। आपकी अगर हम हृदय रेखा देखें इस प्रकार से जा रही है और इसमें किसी प्रकार का ये चिन्ह बना रहा है और यहाँ पे देखेंगे इन दोनों के बीच में जा रही है। देवगुरु बृहस्पति का और शनि दोनों का प्रभाव पड़ रहा है, दोनों का बलाबल आ रहा है। तो भावुकता ये देता है, देवता के समान ऐसे लोग रहते हैं, ठीक है ना। लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे इसका प्रभाव जीवन पर अन्य भी पड़ता है। ये महत्वाकांक्षाओं को बढ़ाता है। तो आप आगे चलकर अपने जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्ति हो जाएंगी। आपकी सोच बहुत आगे बढ़ने की रहेगी। बृहस्पति का क्योंकि सीधा प्रभाव पड़ रहा है तो आपकी इच्छा भी एक टॉप लेवल तक पहुंचने की रहेगी। शनि का भी प्रभाव पड़ रहा है, ये कर्म को देखता है, ये कर्म के सिवा किसी चीज को नहीं देखता है और न्याय का देवता माना जाता है और धीरे धीरे चलता, सने सने चरती, तो इसके लिए इसका नाम शनैश्चर है। सने सने चलती चरती ना, तो शनैश्चर माने धीरे धीरे चलने वाला, लेकिन कर्म है। तो ये बता रहा है इसके प्रभाव के चलते आगे बढ़ने के लिए एन केन प्रकारेण जो भी हो जाए वो आप करेंगे भी, ये भी स्पष्ट रूप से बता रहा है। एक चीज और है जो आपको थोड़ा रहस्यमय बता रहा है, यहाँ पे ये चिन्ह और बृहस्पति और शनि का प्रभाव, इसका मतलब है जो रहस्यमय विद्याएं हैं उनकी नॉलेज भी आपको कहीं ना कहीं बहुत अच्छी रहने वाली है, चाहे वो हस्तरेखा विज्ञान है, चाहे वो कुंडली विज्ञान है या अन्य प्रकार की रहस्यमयी चीज़ें हैं। इसकी तरफ आकर्षण भी रहेगा, इसका नॉलेज भी आपको बहुत अच्छी रहेगी और कहीं ना कहीं आपके शत्रु कितने भी प्रबल रहें जीवन में, आपको कभी भी परास्त नहीं कर पाएंगे। ये इसका ये चीज़ें हैं। और टेक्निकल विभाग में जो, जो तकनीकी चीज़ें हैं या जो उस प्रकार की अलग प्रकार का जो है कंप्यूटर है, टेक्नोलॉजी है या अन्य चीज़ें हैं जो इस प्रकार से जुड़ी हुई है, शनि से जुड़ी हुई है, ऐसी चीज़ों में माहिरता हासिल होगी और इनसे जो है आपको बड़ा फायदा होने वाला है। ये इन चीज़ों को बता रहा है। बहुत शानदार।
लेकिन यहाँ से ये रेखा सीधा हृदय रेखा पे मिल रही है, बृहस्पति पर्वत शनि को देख रहा है और यहाँ पे विवाह की रेखा थोड़ा आगे है, तो मांगलिक प्रभाव पड़ रहा है। तो शादी होने की जो उम्र है वो आगे बढ़ रही है, शादी थोड़ी देर से होगी आपकी, लेकिन बहुत अच्छी होगी। तो इसके लिए मैं एक सूर्य उपासना भी आपको दे रहा हूँ, सूर्य क्रिया, उपासना नहीं क्रिया, उसको जरूर करें तो ये चीजें ठीक हो जाएंगी। यहाँ पे अगर हम मस्तिष्क की रेखा देखें तो बहुत शानदार है, एक स्मूथ है, सुंदर है। ये आपकी जो मानसिक क्षमता है उसको बताता है कि आपका बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है, व्यक्ति विवेक वाला है, बुद्धि वाला है और हर समय कुछ ना कुछ सकारात्मक सोचने वाला है। आपको लंबी और हवाई यात्राओं का जीवन में शानदार मौका मिलेगा, ये स्पष्ट तरीके से बता रहा है। जीवन की रेखा देखें तो परिवार के प्रति समर्पण की भावना रहेगी और एक रेखा इस तरह से जा रही है, देखिएगा जन्म स्थान से दूर रहकर ही आप जो है बड़ी तरक्की करेंगे। जन्म स्थान में रहकर जो तरक्की आपने सोची है उतनी बड़ी तरक्की थोड़ा कम होगी, लेकिन होगी तो सही। लेकिन विदेश यात्राओं के भी बहुत अच्छे मौके मिले हुए हैं, ये स्पष्ट बता रहा है। लेकिन जन्म स्थान, जहां जन्म हुआ हो, कोई भी स्थान हो, उससे दूर ही आपका जो है भवन बनेगा, आपका मकान बनेगा, आपका सब कुछ रहेगा। जन्म स्थान में आप चाह कर भी जन्म स्थान में थोड़ा कम रह सकते हैं, ये स्थितियां दिखाई दे रही हैं, ठीक है ना। तो ये चीज आपका केतु एकदम प्रबल ज्यादा नहीं है, तो इष्ट देव की प्रॉपर तरीके से भक्ति करें तो जीवन में शानदार स्थितियां रहेंगी। यहां देखें तो इस प्रकार से एक रेखा दिखाई दे रही है, अभी इस रेखा को काट रही है ये, तो ये थोड़ा चीजों में अड़चने देती है, कंफ्यूजन देता है या चीजों में थोड़ा सा उस प्रकार की चीजें देती है। लेकिन आगे चलकर यही चीज आपको भाग्यशाली बनाएगी, आपका कोई काम नहीं रुकेगा, कहीं ना कहीं व्यवस्थाएं हो जाएंगी, आपका काम चल जाएगा। तो मैंने बजरंग बली की भक्ति आपको दे रखी है, जरूर करें। घूमने फिरने का बहुत ज़्यादा शौकीन रहेंगे, क्यों? क्योंकि शुक्र यहाँ पे नीचे की तरफ धंस रहा है, तो व्यक्ति घूमने फिरने का बड़ा शौकीन रहता है, ठीक है ना। और दोनों पर्वत शानदार हो तो कहना ही क्या, ऐसा व्यक्ति की जो मुस्कुराहट रहती है वो शानदार रहती है, दूसरों को अपनी तरफ आकर्षित करता है ऐसा व्यक्ति, और खूबसूरत अवस्था का रहता, प्रेमी भी बहुत ज़्यादा होता है। ज़्यादातर ऐसे लोगों की गर्लफ्रेंड भी रहती है आजकल के ज़माने में अगर हम कहें तो, ठीक है ना। दूसरा बात ये बताता है कि अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर विशेष ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहेंगी। नई चीज़ों के प्रति रुझान रहेगा, चाहे नए प्रकार का फैशन हो, नए प्रकार के कपड़े हों या नई प्रकार की टेक्नोलॉजी हो।
भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षण रहेगा, चाहे लग्जरी जीवन हो, अल्ट्रा लग्जरी जीवन हो, इसकी तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षण भी रहेगा। हर प्रकार की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला व्यक्तित्व रहेगा और झेलने वाला व्यक्तित्व भी रहेगा। कैसी भी परिस्थिति आए झेल लेंगे, ये शुक्र दे रहा है। आगे चलकर ये आपको ग्लैमर देगा, चकाचौंध स्थिति में ले जाएगा, यश देगा और प्रसिद्धि की प्राप्ति होगी। आपका व्यक्तित्व थोड़ा यूनिक रखेगा, ये शानदार चीजें हैं। मंगल की स्थिति देखें, यहाँ पे थोड़ा डाउन हो रहा है, कभी-कभी ये आपके कॉन्फिडेंस लेवल को गिराएगा, इस चीज से ध्यान रखें। कभी-कभी ये क्षण भंगुर वाला गुस्सा हल्के रूप में पैदा करेगा और उतावलापन को निखारेगा। यहाँ पे देखें ये बहुत अच्छा है, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव रखेगा। अभी थोड़ा देखें तो बृहस्पति हल्का रूप में साधारण अवस्था में है और इस मामले में ये आपके अंदर साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व अभी दे रहे हैं, लेकिन कुदरती स्वभाव के कारण हंसमुख स्वभाव रहेगा, दयालुता रहेगी, दूसरों की मदद करने की भावना रहेगी। आर्थिक पक्ष भी अब ठीक-ठाक अवस्था में आ रहा है, ठीक-ठाक रहने की संभावना ज़्यादा दिखाई दे रही है। यश प्राप्ति के लिए मन में बहुत ज़्यादा झुकाव बन रहा है, एक स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला व्यक्तित्व भी दिखाई दे रहा है। धीरे-धीरे ये रेखा उभर रही है और यहाँ पे त्रिभुज भी बना रहा है। तो ये दो चीज़ों को दिखा रहा है, एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का अर्निंग करेंगे और इसमें फायदा होगा। बृहस्पति हमने देख लिया है। शनि की स्थिति आपकी बहुत अच्छी है, इसका लाभ होगा। सूर्य में अगर देखें तो मछली का आकार बनता हुआ दिखाई दे रहा है और ये आर्थिक स्थिति को बहुत ज़्यादा उभार देगा। यश बहुत अच्छा मिलेगा, जिस भी कार्य को आप कर रहे हैं उसमें प्रसिद्धि बहुत अच्छी मिलेगी। आपका बुध बहुत अच्छी स्थिति में आ रहा है। आगे चलकर ऐसी स्थितियां आ रही हैं, अगर आप उतावलापन छोड़ देंगे, आप जो है जल्दबाजी को छोड़ देंगे और भावनाओं में आके बड़ा निर्णय नहीं लेंगे, तो जिस काम में हाथ डालेंगे उसमें पूरी सफलता अर्जित करेंगे। हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला व्यक्तित्व रहेगा। अगर जीवन में योजना बनाकर आगे बढ़े तो ये आपके लिए एक मील का पत्थर साबित होगा। शानदार चीजें। जो भी कार्य प्रारंभ करते हैं आप उसको अधूरे में नहीं छोड़ते, पूरा अवश्य करते हैं। ये आपकी खासियत है, ये बुध के कारण है। बुध का पर्वत आपका सही रूप में विकसित अवस्था में है। आप मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिर होंगे। सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है आप अच्छी तरह से जानते हैं।
ऐसे लोग व्यापारिक कार्यों में विशेष सफलता की प्राप्ति करते हैं। लेकिन यहाँ पे ध्यान देने योग्य बात है, ये व्यापार के लिए कम से कम पैंतीसवें वर्ष तक अच्छा नहीं है, खासकर पार्टनरशिप के व्यापार के लिए। तो ऐसे में ध्यान देने योग्य वाली बात होगी। बुद्ध पर्वत यहाँ पे लालिमा लिए हुए है, हल्का लचीला है, तो थोड़ा सा जो है ठीक समय की तलाश और समय का पूरा पूरा उपयोग करने में दक्षता ये देगा, वाणी की ताकत बहुत अच्छी रहेगी। लेकिन यहाँ तक नाखून जरूर बढ़ाएं, ये आपके लिए शानदार रहेगा। आपका अगर चंद्रमा देखें तो अभी हल्का अनबैलेंस है, लेकिन इसको बैलेंस में लाने के लिए थोड़ा पानी का सेवन खूब करें। आप पानी का सेवन कम कर रहे हैं, ये स्पष्ट दिखा रहा है, तो पानी का सेवन खूब करें, भोजन समय पे ले तो आपके लिए बहुत शानदार रहेगा। और थोड़ा सा जो है, जो कोल्ड ड्रिंक है, कॉफ़ी है, ड्रिंक है या अन्य प्रकार की जो चीज़ें हैं, फास्ट फूड है, इसको लिमिटेड करें तो ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि इससे चंद्रमा खराब होता है और चंद्रमा का प्रभाव आपके सत्तर परसेंट कार्यों पर पड़ता है, ठीक है ना। तो ये बता रहा है आगे चलकर मन मजबूत रहेगा, कॉन्फिडेंस लेवल आपका बहुत अच्छा रहेगा, शरीर में भी ज़्यादा समस्याएं नहीं दिखाई दे रही है, पाचन तंत्र भी ठीक रहेगा मोटे तौर पे, और कहीं ना कहीं क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा रहेगा। चंद्रमा आपका धीरे धीरे अच्छा हो रहा है, माँ का सुख और आशीर्वाद खूब मिलेगा। चंद्रमा हथेली में बेहतर है तो जीवन में महिलाओं का सहयोग भी, महिलाओं का जो सहयोग है वो भी अच्छा मिलेगा, सकारात्मक सोच रहेगी, छल कपट से हमेशा दूर रहेंगे। जहां मन से बहुत खूबसूरत है वहां तन से भी बहुत खूबसूरती रहेगी। तो देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय मैं विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं, उसको जरूर करें। एक चीज थोड़ा सा देखिएगा, यहाँ पे ये रेखा यहाँ पे अगर कट बना रही है तो थोड़ा सा जो है जल्दबाजी, भावनाओं के वशीभूत होकर और उतावलापन ना दिखाएं। इससे जहां आर्थिक हानि हो सकती है वहीं कहीं ना कहीं जीवन में किसी से वाद विवाद भी उत्पन्न हो सकता है, तो ऐसी चीज़ों के ऊपर ध्यान दें। बाकी इष्ट की सेवा करते रहें, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।